सुशान सिंग रादपूत केस में बिहार पुलिस जो है अंकिता लोखंडे का बयान दर्श करने के लिए अंकिता के घर पहुँच चुकी है मलाड में उनका घर है तो बिहार पुलिस आज अंकिता का बयान दर्श करेगी कर्फिल्म विंडो ने आपको सबसे पहले बताया था कि किस तरह से अंकिता ने जो है मदद की है सुशान के परिवार की जो सारी चैट्स उनके पास थी मर्णी करने का जब रिलीज हुई थी तो सुशान ने जो है उनको मैसेज करके विश किया था और उसी चैट के दौरान ज जी है सारी चीजों को रिकॉर्ड करने के लिए एक और एहम बार जो फिल्मिंडो ने आपको बताई थी कि अंकिता जो है दो बार पटना गई थी जी हां सुशान के निधन के बाद वो दो बार पटना गई थी सुशान के फैमिली से मिलने श्वेता से मिलने जो उनकी बेहन और श्वेता को ही सबसे पहले उन्होंने वो सारी चैट्स रिखाई थी और उसके बाद जो है रिया के खिलाब जितने भी सबूत परिवार के पास थे उनके पिता ने खुद मुंबई में आकर जो है बहुत सारी इंवेस्टिगेशन की बहुत सारे लोगों से मिले दोस्तों स बहुत सारी चीजों का खुलासा जब उन्हें हुआ तो सारे सबूतों को जुटा कर उन्होंने पटना पुलिस में जाकर दिये और वहां प्रेफाय अर्दरज कराई और यही कारण था कि मुंबई पुलिस जब बार बार उनकी बहनों को भी बुला रही थी तो उनकी बहन इसलिए रिकॉर्ड नहीं करना चाहती थी स्टेटमेंट क्योंकि उन्हें मुंबई पुलिस पर किसी बात का विश्वास नहीं था मुंबई पुलिस ने जो है सुषान के परिवार को फोन करकी यह बोला था कि आप बड़े-बड़े बैनर्स के जो है नाम ले लीजे हम उन लोगों के बयांदर्ज किये जाएंगे लेकिन सबसे बड़ी बात जो काम मुंबई पुलिस इतने दिनों में नहीं कर पाई पटना पुलिस ने दो दिन में वो काम कर दिये ऐसा लगता है कि मानो अब इस केस में कई बड़ी-बड़ी डिटेल सामने आ रही है फाइनेशल चीजे जो है डिटेल्स अंकिता शेयर करेगी मुंबई पुलिस बिहार पुलिस से और जो है यह सारी चीजे बताएंगी कि उनको जो है सुशान ने क्या क्या कहा था और जो उनके पास चैट्स है हाले कि वो पहले ही शेयर कर चुकी है लेकिन अब एक डिटेल को रिकॉर्ड करने के लिए